हेलो एवरिवन, वेलकम बैक टू मैं चैनल, आज हम बनाएंगे साधियों में बनने वाली मसालेदार चिकन दम बिर्यानी, इसे हैदरावादी दम बिर्यानी भी कहा जाता है, हमारी दम बिर्यानी बहुत ही जवरदस्त बनके तयार हुई है, अगर आप भी इस मेथट से बना वाली चिकन दम बिर्यानी, इसे बनाने के लिए मैंने एक बर्तन में वन कप तेल को अच्छे से गर्म करके, इसमें 5-6 मीडियम साइच की प्याज को स्लाइस कट करके इसे फ्राई कर लोगी, इसे गोल्डन फ्राई होने तक लगातार चलाते हुए, इसका कलर गोल्डन होन अब मैं चिकन को मैरिनेट करूंगी, जिसके लिए मैंने वन केजी चिकन ली हूँ, इसमें वन कप अच्छे से बीट किया हुआ दही एड करूंगी, टू टेवल स्पून अद्रक और लैसन का पेश्ट, बारिक कटा हुआ धन्या और पुदीना की पत्ती, इसमें चार से पांच हडी मिर्च को बीच से कट करके इसमें डालेंगे टू टेवल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टेवल स्पून जाइवेतरी और जाइफल का पाउडर, हाफ टेवल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेवल स्पून धनिया पाउडर, अब इसमें नमक टे डालेंगे वन टेवल स्पून बिर्याइनी मसाला पाउडर हाफ टेवल स्पून काली मिट्स पाउडर वन पिंच फुट कलर यह ऑप्सिनल है हाफ लेमन जूस अब मैं जो फ्राय की हुई थी प्याज उसमें से थोड़ा सा गारनेशिंग के लिए निकाल लूँगी अब मैं सारे प्याज को हाथों से हलके सा करस करके इसमें ड्याल देंगे अब मैं सारे मसाले को हाथों की मदश से अच्छे तरze से मिक्स कर लेंगे अब मैं चिकन को मेरिनेट होने के लिए एक से दो घंटे के लिए रख देंगे मेरिनेट किया हुआ चिकन एकदम जूसी और सॉफ्ट बनता है तो इसे ढख कर एक घंटे के लिए छोड़ देंगे अब मैं फ्राइ की हुई प्याज जिस तेल में उस तेल में मेरिनेट किया होओ चीकन को डाल दूगी अब मैं इसे अच्छे तरह से मिक्स करके इसे पकने के लिए छोड़ देंगे इसे 90% के लिए कुख होने दें तो मैं इसे से मेडियम फ्लैम पर 90% कुख होने के लिए के छोड़ द्य inom देखिए हमारा चिकन 90% cook हो चुका है इसकी gravy की quantity थोड़ी ज़्यादा है मैं इसे थोड़ा देल और high flame पर और cook कर ले रही हूँ देखें अब इसकी gravy सही है मुझे बिल्यानी में ऐसी gravy चाहिए अब मैं पानी को अच्छे तरह से boil होने तक boil कर लेंगे अब मैं इसमें 1 tablespoon जीरब दो बड़ी लेची तीन से चार छोटी लेची एक श्टारे नीज तीन से चार लॉंग एक इंच cinnamon stick थोड़ा सा तीन से चार तेज का पत्ता अब पानी को अच्छे से boil होने दे इसमें 1 tablespoon तेल रखूंगी 2 tablespoon नमक डालें नमक अच्छे से डालेंगे क्योंकि इसका पानी निकल जाएगा तो देखिए पानी अच्छे से boil हो चुका है अब मैं इसमें कुछ धनिया पत्ती कटा हुआ डाल देंगे आधा tablespoon lemon juice रख दूँगी मेरा पानी अच्छे से boil हो चुका है पानी boil हो जाए तभी इसमें चावल रखे मैंने यहाँ पे 1 kg चीकल लेती और इसमें 1 kg चावल आड़ कर रही हूँ मैंने चावल को थोड़ा दिर पहले धोकर रख लीती देखें इसमें मैं यह चावल को आड़ कर ले रही हूँ अब चावल को सारे चावल को अच्छे से रखकर इसे चला दें और मैं इसे 90% के लिए खुक कर लेंगे high flame पह तो देखें मैं ठखकर इसे 90% के लिए खुक होने के लिए छोड़ दे रहा है हमारा चावल 90% cook हो चुका है, अब मैं इसे चान कर निकाल लोगी सारे चावल को मैं इस तरह चान कर निकाल ले रहा है तो देखें, मैं सारे चावल को निकाल ली अब मैं layering करूँगी, इसके लिए मैं एक बरतन ली उसमें फर्स्ट लेयर चावल रखोंगी उसके उपर धन्या पत्ती पुदीना पत्ती और फ्राइ किया हुआ प्याज से गार्नेशिंग कर लोंगी फिर उसके उपर गोश्ट डालेंगे फिर उसके उपर चावल रखकर उसके उपर गार्नेशिंग करेंगे फ्राई किया हुआ प्याज धन्या पत्ती पुदीना पत्ती से अब मैं जो बचा हुआ चिकन था फिर उसके उपर डाल देंगे अब मैं उसके उपर बचा हुआ चावल भी रख दूँगी अमें उसके उपर food color धन्या पत्ती फ्राइगी अवर प्यास से गार्नेशिंग कर लेंगी इसे दम के लिए बिलकुल लो फ्लेम पर 20 मिनट के लिए छोड़ दें देखें हमारे दम बिर्यानी एकदम रेडी हो चुका है यह मसालेदार एकदम चिकन दम बिर्यानी बिलकुल रेडी हो चुका है चावल भी देखिए कितने खिले खिले हैं यह चिकन दम बिर्यानी बहुत ही मज़े का बनता है आप इसे जरूर ट्राइ करें और कॉमेंट में बताएं कि हमारी एडिसीपी आपको कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें फैमली और फ्रेंट के साथ जरूर शेयर करें और मेरे चैनल को सेब्सक्राइब किये बीना बिल्कुल भी न जाए